दोस्तों, पिछले साल कोविड के लॉकडाउन ने हमें बहुत कुछ सिखाया है। हम सब अपने घरों में कैद हो गए थे कुछ महीनों के लिए। हम में से ज़्यादातर लोगों ने अपने सैलरी में पे कट देखा है, कईयों की नौकरी गई है। इसके अलावा कई सारे छोटे मोटे बिजनेस बंद पड़ गए। दोस्तों, लोगों ने अपने EMIs और लायबिलिटीज़ के साथ काफ़ी स्ट्रगल किया है और ऐसे वक्त में हमें अपने पैसों की वैल्यू समझ में आई, सेविंग्स और इन्वेस्टमेंट करना कितना ज़रूरी है ये समझ में आया दोस्तों। फिर भी हम में से ज़्यादातर लोगों ने, खास करके यंगस्टर्स ने, लॉकडाउन का सारा टाइम OTT platforms पे वेब सीरीज़ देख के गुजार दिया। ऐसे में हम सबको एक चीज़ महसूस हुआ दोस्तों कि हमें सबको एक सेकंड सोर्स ऑफ इनकम रहना ज़रूरी है, एक पैसिव इनकम सोर्स जो हम घर से कमा सकें। ये तीनों के तीनों चीज़ स्टॉक मार्केट से पॉसिबल है। घबराइए मत दोस्तों, मैं आपको स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करने के लिए नहीं कह रहा हूँ, बल्कि उसे सीखने के लिए कह रहा हूँ, क्योंकि स्टॉक मार्केट एक ही ऐसा मार्केट है जब पिछले साल कोविड लॉकडाउन के दौरान सब बंद था तो स्टॉक मार्केट एक ही था जो रेगुलरली चालू था। हालांकि उसमें भी काफ़ी गिरावट आई थी, लेकिन जिसने भी उस गिरावट में पैसे लगाए एक साल में उसका पैसा डबल हो गया दोस्तों। कोविड का सेकेंड वेव काफ़ी तेज़ी से देश में फैल रहा है और ऐसे में देश के ज़्यादातर हिस्सों में लॉकडाउन जैसा माहौल है। तो ऐसे में दोबारा आप वही पिछले साल वाली गलती ना करके जब भी आपको टाइम मिले स्टॉक मार्केट के बारे में सीखने की कोशिश करें और हम आपकी मदद करना चाहते हैं दोस्तों। इसी में हम आपको फ्री में स्टॉक मार्केट सीखने में आपकी मदद करना चाहते हैं, आपको एजुकेट करना चाहते हैं। इसके अलावा स्टॉक मार्केट के बारे में आपकी मेंटालिटी और आपका माइंडसेट चेंज करना चाहते हैं ताकि आप कॉन्फिडेंट रहे कि स्टॉक मार्केट से भी पैसा कमाया जा सकता है और जब आप कॉन्फिडेंस आ जाए आपको तो आप धीरे धीरे उसमें इन्वेस्ट करना शुरू कर सके। फ्री में स्टॉक मार्केट सीखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ इसे शेयर कीजिए।